हैलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप प्रभा मेकुबर में आपका स्वागत है आज हम सिखाते हैं आपको फैदर कट फैदर कट इन लंबे बालों पर हम करके दिखाते हैं आपको कैसे होगा इनके बाल बहुत पतले हैं और लंबे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा पतले हैं करते हैं हम फैदर कट सबसे पहले हमेशा की तरह बालों को एकदम लेना है हमने और हम चेक करेंगे पीछे के बाल क्योंकि पहले इनका लेयर कट हुआ है बहुत पहले तो इन्होंने कम से कम एक साल बात कटिंग कर रही होगी तो इनके बाल बहुत ज़्यादा पतली हैं बहुत थीन है तो हमने अच्छे से बालों को सुलजा करके हमेशा ध्यान रखो कट चाहे कोई भी हो आपको एक गाइडलाइन लेने के लिए नीचे से हमेशा बालों को स्ट्रेट कट जरूर करना होता है तो उसी तरीके से हम मैंने बहुत अच्छे से सुलजा कर बालों को एक कुल किया है अब आप देखिए और इनको गाइडलाइन लेने के लिए बहुत कम क्वांटीच जितनी क्लाइन बोलता है उससे भी दो इंच आपको बहुत कम काटना है अगर क्लाइन ने आपको बोला है कि आप पांच मतलब पां देते हैं तो अल्मूस्ट उतना ही बाल आ जाता है मैंने जस्ट हलका हलका सा ट्रीम किया है दोस्तों दोनों साइड के बालों को बिल्कुल मिड़ बार पार्टिंग से हमीशा सेक्शन निकाल के अलग लग कर लेगे अब इन बालों का हमने करना है फैदर कट फैदर कट में लेंद बहुत कम होती है लेकिन उसमें बहुत माइनर स्ट्राप भी होता है और आगे से हलका सा लेयर कट भी होता है जो हमारे बालों की लेंद तो उतनी रखती है पर हमारे बालों में थोड़ा बाउंस देता है बहुत ही एकसस में बहुत ज़्यादा थिन है अब आप दे लेने हैं एक बार नीचे एक बार मिड में और एक बार फिर उपर एक दम जैसे क्राउन एरिया किसी दें अब इनी बालों में से थोड़ी सी गाइडलाइन लेंगे जो हमारे पहले हमने काटे हैं देखे मैंने किस तरह से लिए हैं और सेम इसी सिच्टूेशन में नीचे सेक्ष निकाल के स्टैप करते हैं तो इस तरीके से स्टैप करते हैं तो इसमें पर iets पूरे लेयर, डौन साइट से इसक्ष लेलए से करेंगे तो एक ही चीज़ को अगर बार बार देखेंगे तो आप इज़ी ली कर पाएंगे आप हमीशा धियान रखें दोस्तों को कभी भी आपको Caesar अपने हात से नहीं अटानी है आपको कौम भी अपने हात में ही रखना है आप मेरे हाथ को ध्यान से देखिए मैंने कौन को कहाँ पर टिक किया है सीजर को कैसे लिया है और बालों को किस डारेक्शन में ले करके किस तरीके से हाथ का मूवमेंट लिया है अब देखिए फिंगर के बीच में अला कर मैंने किस तरीके से उसको move किया है हमारे बालों में किस तरीके से bounce आएगा हमारे method का हमारे बालों पर cutting पर बहुत फरक पड़ता है तो आप बहुत ध्यान से देखिए नीचे की guideline के according हम इनको cut देगे देखिए ये बिल्कुल front के बाल है इनको layer के साथ आगे से frinches भी करानी है वो भी मैं दूँगी बाद में करूँगी अब आप देखिए एक side के बाल हमारे cut गए हैं और हमारी length as it is है आपने देखा होगा जैसे इनको गुमाया हमने तो length उनकी वहीं पर है बट हमारा एक side के बाल तो cut गए हैं और हाँ दोस्तों बालों को हमेशा गीला करके काटें ताकि कोई भी बाल अंदर बाल में चिपका न रह जाए देखिए एक बार मैंने नीचे लिया फिर एक बार mid में लिया same method और फिर उपर लिया हमेशा ध्यान रखें कि जब भी हम feather cut करते हैं तो हमेशा side में खड़े हो mid से parting करने के बाद इस side और दूसरी side दौनों side बिल्कुल side में खड़े हो के cutting करें कभी भी आपको mid से नहीं करनी नहीं तो हमारा cut uneven ना आएगा बस एक कुछ करने की ज़रुवत नहीं नीचे वाली guideline को लेकर आप काटते जाएए इसली आपका step हो जाएगा इसमें step बिल्कुल pass pass आता है एक तरह से इसमें proper bounce आजाता है जितने बाल है उतने बाल हमारे उतने बालों में length कम नहीं होती है और cut हमारा अच्छे से हो जाए अगर ठीक तरीके से तो proper bounce आता है यह देखे कितने थिन बाल है बिल्कुल ही damage hair है नीचे के एक तरह से जब भी आपके पारलर में कोई client हाता है इतने damage hair है और उनको बहुत cut नहीं कराना तो यह बहुत अच्छा cut है और बहुत असानी से हो जाता है है आप ध्यान से देखोगे अगर आपको एक बार में मेरी वीडियो समझ में आए तो आप दो बार देखिए तीन बार देखिए तो easily जब तक आपको proper समझ में आए आप देखते रहें तो आपको ऐसे लगे गई नहीं कि आप पारलर से सीख रहे है या किसी वीडियो से मैं कितने अच्छे से एक एक चीज आपको एकस्प्रेइन करते हूं बस आपको डारेक्शन का ध्यान रखना है कि अगर हम इस साइड के लियर काटेंगे तो ऐसे अब आप देखिए इनकी लैंद मैंने बिल्कुल कमनी किये हैं और एक तरीके से देखा सा काटेंगे और उसके हिसाब से हम इनको बालों की गाइडलाइन लेते हुए जैसे हम लेयर कट में करते हैं सेम ऐसे करेंगे आप दिहान से देखिए आपको इसमें बाउंस नहीं देना है साइड से सिंपल लेयर कट की तरह से इसको काटना है दोनों साइड से अपने सेक्शन निकालकर मेट से पार्टिंग है तो गडबर होने का सवाल ही नहीं पैदा होता है दोनों साइड से जीली हो जाएगा देखिए मैं उस साइड की थोड़ी से लेयर लिए है गाइडलाइन के लिए तो हमें पता चल गया कि हमारे बाल कहां से हमको काटने हैं और कितने लेने हैं हमेशा ध्यान रखें दोनों साइड के बाल अगर दोनों साइड से खड़े हो करके आप काटेंगे तो एकदम से एकवल आएंगे अब आप देखिए इनका ओल्मोस्ट कट हो चुका है पीछे का फैदर कट लेकिन हम फिर भी क्राउन एर अरिया को हमने चेक करना बहुत जरूरी होता है हम इस साइड से भी बाल लेते हैं कान के इधर से और इधर से भी लेते हैं कितने भी कोशिश करें थोड़ा बहुत बाल इधर गबड़ हो जाता है अगर मेट से हम क्राउन एरिया से लेकर बालों को एक्वल देते हैं उनके स सेम कट आ गया अब इनी जो उपर के बाल हैं क्राउन एरिया के उपर के बाल बस अब हमें इसी में शेप देनी है क्योंकि हमने लेंड दोस्तों बिल्कुल कम नहीं करनी है उनकी देखिए अब किस तरीके से मैंने लिया है इन बालों को हलका साब हम आगे की तरफ लेंगे दो मैं आपको आगे करके बालों को दिखा रही हूँ हमने मेड लिया अब हलका सा हम आगे की तरफ बालों को लेंगे ये ये देखिए थोड़ासा आगे की तरफ ताके हमारा थोड़ासा कट और आ जाए जितना आगे हम लेते जाएंगे हमारे स्टैप्स आते जाएंगे और य बायर कराएंगे तो प्रापर स्टाप नजर आएंगे इस कट कर यही एक बहुत बढ़िया फाइदा होता है कि दौनों तीनों कट एक तरह से एक कट में ही आ जाती है देखिए बहुत अच्छा कट और बहुत सिंपल तरीके से मैंने किया है देखिए अब कितना अच्छा बाउंस आ गया उतने ही बाल है हमने कोई बालों को ज़्यादा शौट नहीं किया है लेकिन बस यह ही है कि बहुत थोड़े से बाल है अगर हम पहले ही उनके चार क्लाइंट ने हमें बोला हमें पांच इंच कटा नहीं अगर हम पहले ही इतने का आए हो जाएंगे तो थोड़ा सा बाउंसी लुक देंगे क्योंकि जब हम नीचे से फिनिशिंग देते हैं तो उसके बाद पठा करके एक बार जरूर चेक करते हैं और कोई स्टैप दिना हो तो हमेशा स्टैप दिना पड़ता है देखें बहुत असानी से बहुत अच्छे से आ गया एक से दो बार तीन बार हम हमेशा ऐसे बालों को जरूर चेक करें अगर हम पाटिंग करके चेक करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आती है दोनों जगे से इक्वल बाला आते हैं यह ऐसा इसलिए करना वड़ता है क्योंकि जब अगर हमने कभी भी ड्रायर नहीं किया तो भी हमारे बाल सुन्दर लगी क्योंकि रैगुलर और हमेशा कोई ड्रायर करके नहीं रह सकता उचे नीचे बालों को ड्रायर कर तो एकदम से इक्वल हो जाते हैं देखिए अब इस कट को हम जो बैक साइड का कट है हलका सा बड़ा था उसको हमने इसमें कट के साथ मर्च कर दिया तो हमारा कट वो उपर नीचे ज़्यादा नहीं लगेगा एकदम मर्च के हुए आएं थोड़ा सा और और मैं तो वैसे भी स्ट्ब कट में भी थोड़ा सा लेके करोगे इस तरीके से आगे से तो बहुत अच्छा लुप आजा था था T क्लाइन के भालों बी और कट कल लेruktur के ज़िस देखिए अब हमारे जिबेर को अग्से फिरिंच कर टानी है तो मैंने बीच के भालों को लेकर के थोड़े से भालों लिए हैं कि द डिहां से दिखिए दोनों साइट से बाल लेकर के उसके बालों को मैंने चिन तक equal किया है अब मैं side से हलका सा cut करूँगी क्योंकि उन्हें बहुत ही short लेने थे अगे से हलकी सी frinches करने थी ताकि उनका अगे से भी look थोड़ा change हो जाए अब जो भी client parting करेगा उसके हिसाब से हम दुबारा चेक करेंगे उन बालों को यह देखिए इतने से बाल लेए हैं खाली आगे के जो भी थोड़े से बाल थे वो आगे शेप में आगे और बहुत अच्छा look देते हैं बिल्कुल straight cut है लेकिन यह bounce देकर cut किया है मैंने देखिए आप ड्रायर करिए हमेशा क्योंकि गिले बालों में हलका हलका ड्रायर करने के बाद ही हमें setting देनी है तो अब मैं इनको सुखा लूँगी उसके बाद हमारा step कुल नजर आएगा देखिए यह इनका finish look है लगबा cutting इनका proper हो चुका है ज्यादा कहीं गरबड नहीं है आगे से अगर हमें चेक करना है तो हम layer cut की तरह है दुबारा चेक कर लेते हैं एक पर थोड़ा सा आगे से shape दिया है देखिए इस तरह से इसमें ज्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है बस पास-पास में step लेने है इसको हम बोलते हैं feather cut और यह बहुत ज्यादा इन है आजकर क्योंकि लोगों को अपनी length भी कम नहीं करनी और उनको style भी चाहिए तो हम इसके cutting के जरिये उनको style दे सकते हैं cut लगबग वही होते हैं लोगों और उनके नाम change कर दिये हैं कि हम layer cut है razor cut है reverse cut है पर आपको उसी तरीके से थोड़ा कर रहा है इसमें एक reverse cut भी होता है जो आगे से बिलकुल आगे से बहुत heavy है मेरे को मौका मिलेगा और तो मैं आपके लिए वो video भी लेकर आउंगी किसी दिन तो आप वो cutting भी अच्छे से सीखेगा आपको समझा जाएगी एक बार में बस मैंने बोला ना हमें कई बार चेक करना पड़ता है कहीं कोई गरबड तो नहीं अब हमने आगे से layer दी इसलिए मैंने दुबारा से चेक किया देखिए अभी भी जितना इंच इनों ने बोला था उतने इंच मैंने कम नहीं किया है जितनी लैंट थी क्योंकि मेरी client ने बाद में मुझे बोला कि नहीं मैं आपने short नहीं किये मेरे बाल जादा प्रॉपर सैटिस्वाइट थी अगर पहली बार में हम पांच इंच कर देते इनके कहने पर क्योंकि इन्होंने बुला मुझे पांच इंच काट दो और हम पहले लंबे बालों के शौट कर देंगे तो फिर हम लेयर देखते देते वो और भी थिन हो जाते हैं अब मैं हलका सा इनको ड्रॉयर दूगी क्योंकि कटिंग के साथ तो बहुत लाइट ड्रॉयर चलता है लेकिन मेरी क्लाइंट ने का मेरे बहुत स्टेट हीर है मुझे कहीं जाना है तो आप मैं मुझे ड्रॉयर ने दो आप मुझे रोड सेटिंग दे दो थोड़ा सा तो मैंन भूमाया है लिखान रहें कि नीचे के बाल बướ्ट कुल evaluating बढ़े लंबी आं रहां सब्सक्राइब नहीं होड़नेर छतेई आगे बालों को दो कि प्षेटीक अब लोजूंगे और सब्सक्राइब यूज। तो इनकी सेटिंग दो से तीन दिन तक इजीली रुखती है जब तक यह वाश नहीं करते। लेकिन मैंने बहुत हलका सा एक ही बार मोड़ा है इसको क्योंकि मेरे पस इतना टाइम भी नहीं था तो मैंने इनका कट दिया है आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए सतता करता है